स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे कक्षा चार, पार्ट चार, पार्ट फोर, पापा जब बच्चे थे का रिटर्न वर्क। ओके, पहले हम बुक फिल करेंगे, उसके बाद कॉपी में करेंगे। ओके, तो यहाँ तक आप, आपको जोशी सर ने कराया था ना, तो यहाँ से आगे मैं कराऊंगी, इसको मैं कॉपी में कराऊंगी। ओके, आओ खेलें, शेख चिल्ली कहता है। पापा अपने पैर से कान के पीछे नहीं खुजा पाते थे। आओ देखें तुम कौन-कौन से काम कर सकती हो। एक खेल खेलते हैं, खेल का नाम, पेज टर्न करेंगे बच्चों, पेज नंबर 28 निकालेंगे आप। ओके, खेल का नाम है शेख चिल्ली कहता है। तुम में से एक बनेगा शेख चिल्ली, जो शेख चिल्ली कहे, कहेगा बाकी सबको वैसे ही करना है। तो क्या करना है बच्चों, तो, तुम में से एक क्या बनेगा, आप लोग हो ना, जैसे आप में से एक बनेगा शेख चिल्ली। ओके, जो शेख चिल्ली कहेगा वैसा ही आपको करना है। शेख चिल्ली इस तरह के आदेश दे सकता है। शेख चिल्ली कहता है अपने दाएं हाथ को सिर के पीछे से लेकर, ले जाकर नाक को पकड़ो। अपने दाएं हाथ से दाईं टांग के नीचे से ले जाकर दायां कान पकड़ो। शेख चिल्ली कहता है खड़े होकर झुको, अपने हाथों से पैरों को छुओ, सिर अपने घुटनों से लगाओ। ध्यान रहे तुम्हें केवल वही आदेश मानना है जिसके साथ जुड़ा हो। शेख चिल्ली कहता है अगर तुमने कोई और आदेश मान लिया तो तुम खेल से बाहर हो जाओगे। तो आप ये खेल खेल सकते हो। ओके, ओके बच्चों, तो एक शेख चिल्ली बनेगा, जो शेख चिल्ली कहेगा वही आदेश आपको मानना पड़ेगा। जैसे शेख चिल्ली कहेगा अपने दाएं हाथ को सिर के पीछे से लेकर नाक को पकड़ो, तो आपको वो पकड़ना है। ओके, और ध्यान रखना है कि तुम्हें केवल वही आदेश मानना है जिसके साथ जुड़ा हो। शेख चिल्ली कहता है अगर तुमने वो आदेश मान लिया, अगर तुमने कोई और आदेश मान लिया तो तुम खेल से बाहर हो जाओगे। ओके, तो आपको ये करके देखना है। ओके, अब है सोच विचार। अफसर के जाने के बाद पापा बहुत सोचते रहे। बताओ वो क्या-क्या सोच रहे होंगे। सही का निशान लगाओ। यह अफसर आखिर कौन है? अब मैं रोज रोज अपना इरादा नहीं बदल सकता। यह अफसर आखिर कौन है, ये सोच रहे होंगे, नहीं सोच रहे होंगे। अब मैं रोज रोज अपना इरादा नहीं बदल सकता, ये पापा सोच रहे थे। ओके, तो इसमें टिक करेंगे हम। कुत्ता बनना बड़ा कठिन काम है। ये फौजी अफसर मुझ पर हंसा क्यों, क्यों नहीं, बाकी सब तो हंसते हैं। इस अफसर को कुत्ता बनना नहीं आता, इसलिए मुझे बहका रहे हैं। और क्या सोच रहे थे, ये फौजी अफसर मुझ पर हंसा क्यों नहीं, बाकी सब तो हंसते हैं। ओके, और क्या सोच रहे होंगे बच्चों, और सोच रहे थे, मुझे मुझे तो पता नहीं नहीं कि इंसान किसे कहते हैं। और क्या सोच रहे थे पापा? ये सोच रहे थे, ओके? मुझे तो पता नहीं कि इंसान किसे कहते हैं। और क्या सोच रहे होंगे? मैं इंसान बनना चाहता हूँ। तो क्या क्या सोच रहे होंगे बच्चों? मुझे तो पता नहीं कि इंसान किसे कहते हैं। क्या सोच रहे होंगे? मुझे तो पता नहीं कि इंसान किसे कहते हैं। मैं इंसान बनना चाहता हूँ। ओके, और सोचे थे मैं इंसान बनना चाहता हूँ। ओके, अब नेक्स्ट पेज में है, अगर पापा ने कहा अपना ठेला मैं स्टेशन के पास ही खड़ा करूँगा। अगर तुम पापा की जगह होती तो ठेला कहाँ लगाती, ऐसा तुमने क्यों तय किया? अगर तुम रेल से सफ़र करोगी तो तुम्हें प्लेटफॉर्म पर और रेलगाड़ी में कौन-कौन लोग नज़र आएँगे? तो बच्चों ये दो क्वेश्चन मैं आपको कॉपी में कराऊँगी। ओके, पहले मैं आपको बुक में कराऊँगी, बुक का फिल कराती हूँ, उसके बाद मैं कॉपी में कराऊँगी। ओके, परिवार, पापा के पापा को दादा कहते हैं, इन्हें तुम अपने घर में क्या कहकर बुलाओगी? पापा के पापा को क्या कहते हैं बच्चों? दादाजी कहते हैं ना, आप भी कहते हो ना पापा के पापा को क्या कहते हो? दादा कहते हो ना। तो इन्हें तुम अपने घर में क्या कहकर बुलाओगी? पापा के पापा क्या कहेंगे पापा के पापा को? दादाजी। ओके, पापा की माँ, पापा की माँ को क्या कहते हैं? आप सोचकर बताओ, आप क्या कहते हो अपने पापा की माँ को? दादी जी। ओके, पापा के बड़े भाई ताऊ जी या बड़े पापा। ओके, पापा की बहन बुआ।
पापा के छोटे भाई क्या कहेंगे? चाचा जी, ओके। आप भी सोच सोच के बताना, ओके। माँ के पापा, अपनी मम्मा के पापा को क्या कहते हो आप लोग? नाना जी कहते हो ना? नाना। माँ की माँ, अपनी मम्मा की मम्मी को क्या कहते हो? नानी जी, ओके। माँ के भाई, मम्मा के भाई को क्या कहते हैं? मामा जी, ओके। माँ की माँ नानी जी, माँ के भाई मामा जी। माँ की बहन को क्या कहते हो? आप सोच के बताओ, माँ की बहन होती है ना, क्या कहते हो? मौसी कहते हो ना। बहन के पति को जीजा जी, ओके। आप अपनी बहन के पति को क्या कहते हैं? जीजा जी, ओके। पापा के पापा यहाँ पे लिखेंगे हम दादा जी। पापा के पापा को क्या कहेंगे? दादाजी। पापा की माँ को दादी जी, ओके। दादी जी। राइटिंग बहुत अच्छी बनानी है आपको। पापा के बड़े भाई ताऊ जी, ओके। पापा की बहन बुआ जी। पापा के छोटे भाई चाचा, चाचा जी, ओके। माँ के पापा नाना जी। माँ की माँ को क्या कहेंगे बच्चों? नानी जी, ओके। माँ के भाई मामा जी। आप लोग भी सोचना इसको, ओके। माँ की बहन मौसी जी। बहन के पति जीजा जी, ओके। तो देखिए बच्चों, पापा के पापा को क्या कहेंगे? दादाजी। पापा की माँ दादी जी। पापा के बड़े भाई ताऊ जी। पापा की बहन बुआ जी। पापा के छोटे भाई चाचा जी। माँ के पापा नाना जी। माँ की माँ नानी जी। माँ के भाई मामा जी। माँ की बहन मौसी जी। बहन के पति जीजा जी, ओके। तो आपको ये बहुत अच्छी राइटिंग में लिखना है, ओके।
तो ये मैं आपको कॉपी में कराऊँगी, ओके। तो नेक्स्ट पेज में है, कौन किसमें तेज? कौन किसमें तेज, ओके। तो हम इसको पढ़ेंगे पहले। सभी बच्चे और सब बड़े किसी न किसी काम में माहिर होते हैं। कोई साइकिल चलाने में होशियार होता है तो कोई चित्र बनाने में तेज होता है। तुम्हारे दोस्तों और परिवार में कौन कौन काम में, परिवार में कौन किस काम में माहिर हैं, उनके नाम लिखो। तो बच्चों, आपने देखा होगा ना, सभी बच्चे और बड़े किसी न किसी काम में बहुत परफेक्ट माहिर होते हैं, ओके। कोई साइकिल चलाने में, जैसे कोई बहुत होशियार होता है साइकिल चलाने में, और कोई चित्र बनाने में बहुत तेज़ होता है। तुम्हारे दोस्तों को देखा होगा, परिवार में देखा होगा आपने, तो आ, कोई बोलने में बहुत तेज़ होता है, कोई मजाक करने में बहुत तेज़ होता है, कोई साइकिल चलाने में, कोई दूसरों को हंसाने में, कोई दूसरों की नकल करने में। तो आ, नीचे कुछ वाक्य दिए गए हैं, आपको बताना है आपके परिवार या दोस्तों में से कौन किस काम में माहिर है, उनका नाम लिखना है, ओके। कौन किस काम में माहिर है उनका नाम लिखना है, ओके। तो हम पढ़ते हैं, जो बढ़िया कहानी गढ़ सकते हैं। तो आपके परिवार या दोस्त में जो बढ़िया कहानी बना सकते हैं उनको, उनका नाम लिखना है, ओके। जो खूबसूरत कढ़ाई कर सकते हैं, कढ़ाई करते हैं ना, मम्मी दादी, आपकी दीदी होगी, बुआ होगी, जो भी कढ़ाई करते हैं, बहुत अच्छी कढ़ाई करते हैं, उसका नाम यहाँ पे लिखना है। जो कलाबाजियाँ कलाबाजियाँ खा सकते हैं, जो दूसरों की बढ़िया नकल उतार सकते हैं, जो कलाबाजियाँ कर सकते हैं, ओके, खूब मजाक कर सकते हैं, उन, उनका नाम लिखना है। जो दूसरों को आ, की बढ़िया नकल उतार सकते हैं, उसका नाम यहाँ पे लिखना है। जो हाथ से बढ़िया स्वेटर बुन सकते हैं, आपके परिवार या दोस्तों में से जो है तो उनका नाम लिखना है। जो सबके सामने कि, किसी चीज़ के बारे में दो मिनट तक बता सकते हैं, जो किसी चीज़ को समझा के दो मिनट तक बता सकते हैं, उसका नाम लिखना है। जो कठिन पहेलियाँ सुलझा सकते हैं, आपके परिवार और दोस्तों में से जो भी है उसका नाम लिखना है। जो खुलकर ज़ोर से हंस सकते हैं, जो तरह तरह की आवाज़ें बना सकते हैं, उनका नाम लिखना है। जो अंदाजे से ही चीज़ों का सही माप या वज़न बता सकते हैं, जो बढ़िया अभिनय कर सकते हैं, ओके, नाटक कर सकते हैं। जो बेकार पड़ी चीज़ों से सुंदर चीज़ें बना सकते हैं, उनका यहाँ पे आपके परिवार या दोस्तों में से आपको कौन किस चीज़ में माहिर है उस उनका नाम लिखना है। जो बढ़िया कहानी गढ़ सकते हैं, जैसे चाचा, चाचा, ओके। जो खूबसूरत कढ़ाई कर सकते हैं। किसी की मम्मी करती होगी ना, मम्मी। जो कलाबाजियाँ कर सकते हैं। ताऊ जी। जो दूसरों की बढ़िया नकल उतार सकते हैं। मेरा दोस्त रोहन। आपका दोस्त कोई भी हो सकता है, उसका नाम लिखेंगे, ओके। जो हाथ से बढ़िया स्वेटर बुन सकते हैं। दादी। जो सबके सामने किसी चीज़ के बारे में दो मिनट तक बता सकते हैं। भैया। जो कठिन पहेलियाँ सुलझा सकते हैं। पापा। तो आप अपने परिवार या दोस्तों में से आप भी सोचना और उनका नाम लिखना, जो खुलकर ज़ोर से हंस सकते हैं। दादाजी। जो तरह तरह की आवाज़ें बना सकते हैं। मेरा दोस्त कमल। आप अपने दोस्त का नाम लिख सकते हैं, ओके। जो अंदाजे से ही चीज़ों का सही माप या वज़न बता सकते हैं। दादाजी। जो बढ़िया अभिनय कर सकता है, जो बढ़िया अभिनय कर सकते हैं। मामा। जो बेकार पड़ी चीज़ों से सुंदर चीज़ें बना सकती हैं। बुआ। बुआ भी बनाती होगी ना किसी की? बुआ। ओके। तो बच्चों, जो बढ़िया कहानी कर सकते हैं चाचा, जो खूबसूरत कढ़ाई कर सकते हैं मम्मी, जो कलाबाजियाँ खा सकते हैं ताऊ जी, जो दूसरों की बढ़िया नकल उतार सकते हैं मेरा दोस्त रोहन। ओके, आप अपने दोस्त का नाम लिख सकते हैं। जो हाथ से बढ़िया स्वेटर बुन सकते हैं दादी, जो सबके सामने किसी चीज़ के बारे में दो मिनट तक बता सकते हैं भैया, जो कठिन पहेलियाँ सुलझा सकते हैं पापा, जो खुलकर ज़ोर से हंस सकते हैं दादाजी, जो तरह तरह की आवाज़ें बना सकते हैं मेरा दोस्त कमल, जो अंदाजे से ही चीज़ों का सही माप या वज़न बता सकते हैं दादाजी, जो बढ़िया अभिनय कर सकते हैं मामा, जो बेकार पड़ी चीज़ों को सुंदर चीज़ें बना, जो बेकार पड़ी चीज़ों से सुंदर चीज़ें बना सकती हैं बुआ। ओके, तो नेक्स्ट पेज में जाएँगे हम। दूसरे पेज में है बच्चों, तुम किन किन चीज़ों में माहिर हो यह भी बताओ। तो बच्चों आपको बताना है कि आप किस चीज़ में माहिर हो, आपको यहाँ पर लिखना है। ओके, तो आपको लिखना है यहाँ पर, मैं तरह तरह की आवाज़ें निकालने में तथा दूसरों की नकल उतारने उतारने में, दूसरों की नकल उतारने में। और लिखने में। दौड़ने में में। तथा दूसरों को हंसाने में माहिर हूँ। तो तुम किन किन चीज़ों में माहिर हो बच्चों, आपको बताना है। मैं तरह तरह की आवाज़ें निकालने में तथा दूसरों की नकल उतारने में और लिखने में, दौड़ने में तथा दूसरों को हंसाने में माहिर हूँ। तो आपको लिखना है, ओके।
ये आपको बहुत अच्छी राइटिंग में लिखना है बच्चों। अब है कैसे थे पापा। नीचे लिखी पंक्तियों, पंक्तियाँ पढ़ो। इन पंक्तियों के आधार पर बताओ कि तुम पापा के बारे में क्या सोचती हो। ओके, नीचे लिखी पंक्तियाँ पढ़ो। इन पंक्तियों के आधार पर बताओ कि तुम पापा के बारे में क्या सोचती हो। क है, पापा के पास जवाब हमेशा तैयार होता था। ऐसा लगता था कि पापा बहुत चतुर थे। तो जैसे ये दिया हुआ है, ऐसे ही नीचे भी बनाने हैं, ओके? जैसे पापा के पास जवाब हमेशा तैयार होता था, ऐसा लगता था कि पापा बहुत चतुर थे। ख है, पापा का जवाब हमेशा अलग अलग होता था। पापा का जवाब क्या होता था? हमेशा अलग अलग होता था। ऐसा लगता था कि तो आपको इसमें भरना है, ओके? तो क्या होगा बच्चों, पापा का जवाब हमेशा अलग अलग होता था, ऐसा लगता था कि पापा बिना कुछ सोचे समझे बोलते थे, ओके? ऐसा लगता था कि पापा बिना कुछ सोचे समझे बोलते थे। पापा का जवाब हमेशा अलग अलग होता था, ऐसा लगता था कि पापा बिना कुछ सोचे समझे बोलते थे। अब है ग, मैं छोटे बच्चों को मुफ्त में आइसक्रीम दिया करूँगा। मैं छोटे बच्चों को मुफ्त में आइसक्रीम दिया करूँगा। ऐसा लगता है कि पापा बहुत दयालु थे, ओके? पापा बहुत दयालु थे। जिसको दया आएगी वही तो करेगा ना बच्चों ऐसा। मैं छोटे बच्चों को मुफ्त में आइसक्रीम दिया करूँगा। तो ऐसा लगता था कि पापा बहुत क्या थे, दयालु थे। रात में करने के लिए होता ही क्या है, रात में मैं चौकीदारी करूँगा। रात में करने के लिए होता ही क्या है, रात में मैं चौकीदारी करूँगा। ऐसा लगता था कि पापा बहुत मेहनती थे। रात को चौकीदारी करेंगे तो इसका मतलब पापा मेहनती होंगे ना। क्या है, रात में करने के लिए होता ही क्या है, रात में मैं चौकीदारी करूँगा। ऐसा लगता है कि पापा बहुत मेहनती थे। रात में मैं चौ, रात में करने के लिए होता ही क्या है? रात में मैं चौकीदारी करूँगा। ऐसा लगता है कि पापा बहुत मेहनती थे। पापा क्या थे? बहुत मेहनती थे, ओके? तो बच्चों, इसका बुक वर्क आपका कंप्लीट हो गया है इस लेसन का। तो मैं आपको कॉपी में कराऊँगी अब, ओके? जो कॉपी वर्क है, मैं कॉपी में कराऊँगी, ओके? ये देखिए, बुक में मैंने क्या कराया आपको मैं दिखाती हूँ आज, ओके? इस पेज में ये कराया, नेक्स्ट पेज में बुक आपको बहुत अच्छी तरह फिल करनी है, ओके? इसके बाद मैं कॉपी वर्क कराऊँगी आपको। मेरा दोस्त रोहन लिखा है, यहाँ पर आप अपना दो, अपने दोस्त का नाम लिख सकते हो, ओके? यहाँ पर मैंने कमल लिखा है, आप अपने दोस्त का नाम लिख सकते हो, ओके बच्चों? तुम किन किन चीज़ों में माहिर हो, आपको बताना है आप किन चीज़ों में माहिर हैं, ओके? जैसे मैं तरह तरह की आवाज़ें निकालने में तथा दूसरों की नकल उतारने में और लिखने में, दौड़ने में तथा दूसरों को हंसाने में माहिर हूँ। आप किसी और चीज़ में भी माहिर हो तो आप लिख सकते हो, ओके? अब ये है जैसे पापा के पास जवाब हमेशा तैयार होता था, ऐसा लगता था कि पापा बहुत चतुर थे, ओके? पापा का जवाब हमेशा अलग अलग होता था, ऐसा लगता था कि पापा बिना कुछ सोचे समझे बोलते थे। मैं छोटे बच्चों को मुफ्त में आइसक्रीम दिया करूँगा, ऐसा लगता था कि पापा बहुत दयालु थे। रात में करने के लिए होता ही क्या है, रात में मैं चौकीदारी करूँगा, ऐसा लगता था कि पापा बहुत मेहनती थे। तो बच्चों, आपका बुक वर्क कंप्लीट हो गया है, आपको बहुत अच्छी तरह बुक फिल करनी है, ओके? Thank you.